हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं how to use TeamLink video conferencing app. TeamLink app को कैसे यूज़ करते हैं, how to use TeamLink app, तो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों, TEAMLINK app को यूज़ करने के लिए, उसको चलाने के लिए आपको प्ले स्टोर में ये टी ऐप मिल जाएगा। और सबसे पहले बताना चाहूँगा कि TEAMLINK app एक्चुअली में क्या है। तो दोस्तों, TEAMLINK app जो है <clears throat> बेसिकली आपको VIDEO CONFERENCING app है, नाम से ही पता चल रहा है। और VIDEO CONFERENCING आप इसमें जो है ऑनलाइन टीचिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा और भी अदर ऑफिस मीटिंग्स के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर में क्या क्या फीचर्स हैं हम जानेंगे इसको ओपन करके। तो इसको डाउनलोड कर लीजिए, इसका जो है लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों, इसमें दो काम आते हैं। अगर आपको मीटिंग क्रिएट करना है, मतलब आपको क्लास क्रिएट करना है, तो आप यहाँ पर लॉगिन और साइन अप करिए। और अगर आपके स्टूडेंट हैं और आप चाहते हैं कि किसी क्लास और मीटिंग को ज्वाइन करना है, तो join a meeting without an account का ऑप्शन यहाँ पे नीचे दिया गया है, जिसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सिर्फ मीटिंग आईडी डालनी होगी और आपका नाम डालना होगा। और यहाँ पे आप जो है अपनी सेटिंग ऑन ऑफ कर सकते हैं, वीडियो ऑन करना है, माइक्रोफोन ऑन करना है। दोस्तों, एक जानकारी आप लोगों के लिए, Foore app get more Google reviews. दोस्तों, अगर आप चाहते हैं अपने गूगल पेज का या बिजनेस पेज का रिव्यू ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना, तो Foore App को आपको करना होगा डाउनलोड और इसके थ्रू आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिव्यूज़ बढ़ा सकते हैं। और रिव्यूज़ बढ़ेंगे तो बढ़ेंगे आपके ग्राहक और बढ़ेगा आपका बिजनेस। तो भूलिए मत और डाउनलोड करिए Foore App. ऑफ कर सकते हैं और ज्वाइन अ मीटिंग पे आपको क्लिक कर देना है और आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं, अगर आप टीचर हैं या आप जो मैनेजर हैं जो कि मीटिंग करना चाहते हैं या क्लास लेना चाहते हैं, तो आपको लॉगिन और साइन अप पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिए। ईमेल आईडी डालने के बाद में आपको यहाँ पे गेट कोड पे क्लिक कर देना है। आपकी ईमेल आईडी में एक वेरिफिकेशन कोड चला जाए। यहाँ पे आपने अपना कोड जो है और अपने ईमेल से उठा के कॉपी कर देना है। यहाँ इसके बाद में आपको अपना यहाँ नाम डाल देना है। डालने के बाद में सेव पे क्लिक कर देना। आप चाहें तो वहाँ पे अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हैं, जो ऑप्शन आपको ऊपर दिया गया था। स्टार्ट और स्टार्ट और ज्वाइन अ मीटिंग का ऑप्शन भी आ रहा है और शेड्यूल अ मीटिंग का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। अगर आप किसी मीटिंग को क्रिएट करना चाहते हैं तो शेड्यूल अ मीटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। और देख सकते हैं यहाँ पे पर्सनल मीटिंग का एक ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, जिसमें आपको एक कोड दिया जा रहा है। इसके अलावा दोस्तों, आप जो है ओके पे आपको क्लिक कर देना है या एक नीचे create a new meeting ID है, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी खुद की मीटिंग आईडी डाल सकते हो, पासवर्ड डाल सकते हैं। पासवर्ड डालना ऑप्शनल है। अगर आप चाहते हैं कि आपके जो कोड है मीटिंग का, उस कोड के अलावा और कोई उस मीटिंग के कोड को ना जाने, और इसके अलावा आप चाहते हैं कि वहाँ पे सिक्योरिटी रखना है, तो आपको यहाँ पे पासवर्ड दे देना चाहिए। हालांकि पासवर्ड देना अच्छा होता है, अगर आप यहाँ पे कोई भी पासवर्ड दे सकते हैं तो यहाँ पे दे दीजिए जो भी आप यहाँ पे देना चाहते हैं, और ओके पे क्लिक कर दीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक आपका इन्विटेशन लिंक भी क्रिएट हो चुका है, जिसको आप यहाँ पे सेंड इन्विटेशन पे क्लिक करके यहाँ से आप जो है जिसको भी भेजना चाहते हैं इन्विटेशन, वहाँ पे आप भेज सकते हैं। <clears throat> तो मैं यहाँ पे अपने कुछ दोस्तों को मीटिंग लिंक यहाँ पे भेज देता हूँ और करने के बाद में हम इसको जो है सेंड पे क्लिक कर देते हैं। इस तरह से मीटिंग कोड हमारा वहाँ पे चला गया है। इसके अलावा आप अगर चाहते हैं कि मीटिंग कोड नहीं भेजना चाहते हैं, सिर्फ आप यहाँ पे आईडी भेजना चाहते हैं, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ बैक जब आप जाएंगे नीचे आप देखेंगे शेड्यूल अ मीटिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा नीचे आपको आपकी मीटिंग आईडी भी दी हुई है, जो मीटिंग आईडी आप यहाँ पे भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाजू में थ्री डॉट होता है, जिसको या तो एडिट का ऑप्शन है या शेयर का ऑप्शन है। तो शेयर के ऑप्शन से भी आप जो है लोगों को यहाँ पे जाके और उनको सेंड कर सकते हैं और इस तरह से जो है उनको इनविटेशन लिंक वहाँ से चला जाएगा मीटिंग आईडी में। तो जो भी मीटिंग में आप ज्वाइन कराना चाहते हैं वहाँ से आप उसको भेज सकते हैं। स्टार्ट और ज्वाइन अ मीटिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। यूज़ एग्जिस्टिंग मीटिंग, तो आप कौन सी मीटिंग यहाँ पे शुरू करना चाह रहे हैं, आपने जितनी भी मीटिंग है उनको क्लास का नाम दे दीजिए, कौन से सब्जेक्ट की मीटिंग या क्लास आप ले रहे हैं, और वहाँ पर बाजू में उसको क्लिक कर लीजिए। तो इस मीटिंग को स्टार्ट करना चाह रहे हैं, करने के बाद में आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो सारी यहाँ पे आपको अलाउ कर देनी है परमिशन। इसके अलावा आपने जो इनविटेशन कोड जहाँ पे लोगों को भेजा हुआ है वहाँ से लोग आपको इसको ज्वाइन कर लेंगे। और ज्वाइन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर आपको ऑप्शन दिया है जहाँ पे आप वीडियो बंद कर सकते हैं। अगर आप टीच कर रहे हैं, आप वीडियो नहीं दिखाना चाहते हैं, सिर्फ ऑडियो देना चाहते हैं, या फिर आप बीच में रुक रहे हैं कोई चीज़ के लिए, तो आप यहाँ पे माइक्रोफोन को बंद कर सकते हैं, वीडियो को ऑन कर सकते हैं। इस तरह इसके अलावा यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन है, यहाँ पे स्पीकर ऑन कर सकते हैं, कैमरा स्विच कर सकते हैं, आपको फ्रंट कैमरा है उसको आप बैक कैमरा कर सकते हैं। जहाँ से आप कोई स्क्रीन दिखाना चाहें या जल डैशबोर्ड लिखना चाहें वहाँ से आप उसको दिखा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। इसके अलावा नीचे आप जो है कैमरा स्विच कर सकते हैं और स्क्रीन को शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो विल भी आपकी जो स्क्रीन है वो रिकॉर्ड हो जाएगी और रिकॉर्ड होने के बाद में आप उसको जो है कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप में या कहीं और भी शेयर करना चाहें तो वहाँ पे शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मीटिंग बंद करना चाहते हैं तो रेड बटन पे क्लिक कर दीजिए, आपकी मीटिंग वहाँ पे एंड हो जाएगी। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ ही गया होगा। आपको मीटिंग कोड पहले भेज देना है सभी को। मीटिंग कोड देने के बाद में जब आप मीटिंग स्टार्ट करेंगे तो वो लोग वहाँ से आपसे ज्वाइंट होते जाएंगे। उस मीटिंग कोड और पासवर्ड अगर दे रहे हैं तो पासवर्ड, अगर पासवर्ड नहीं दे रहे हैं ऑप्शनल है तो सिर्फ मीटिंग कोड से वो ज्वाइंट हो जाएंगे। और जो भी आप यहाँ पर दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, वो उन लोगों को।